हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी Rpf si के जो भी हाल ही में एग्जाम हुए हैं 5-6 जनवरी 2019 को पूछे गए 150 क्वेश्चन हम लोग कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अपने व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप में शेयर भी करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को इस तरीके से सब्सक्राइब कर लें। बगल में ही आपके बेल आइकॉन होगा, जब आप इसे ऑन करते हैं तभी मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाती है। स्टार्ट करते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन था, ओलंपिक 2016 कहाँ आयोजित किया गया था? ओलंपिक 2016 ये रियो डी जेनेरो में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कल्पना किस राज्य की पारंपरिक लोक कला है? तो कल्पना ये पश्चिम बंगाल की पारंपरिक लोक कला है। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री कौन है। तो पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि पश्चिम बंगाल के राज्यपाल कौन हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि तानसेन का वास्तविक नाम क्या था? तो तानसेन का वास्तविक नाम था रामतनु पांडे। क्या था? रामतनु पांडे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो देखिए सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में 8 मिनट 16 सेकंड का समय लगता है। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह नारा किसने दिया था? स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह नारा दिया था बाल गंगाधर तिलक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा गया कि विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व मलेरिया दिवस ये 25 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस ये 7 अप्रैल को मनाया जाता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी? भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत ये लॉर्ड मैकाले ने शुरू की थी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, माउंट एवरेस्ट पर 2 बार चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? माउंट एवरेस्ट पर 2 बार चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला थी संतोष यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो फलों का अध्ययन पोमोलॉजी कहलाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे तेजी से बढ़ने वाला पौधा कौन सा है? तो सबसे तेजी से बढ़ने वाला पौधा है यूकेलिप्टस। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन था कि आपातकालीन नंबर 112 सर्वप्रथम किस राज्य ने लॉन्च किया? तो आपातकालीन नंबर 112 सर्वप्रथम हिमाचल प्रदेश ने लॉन्च किया। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये था कि एशिया कप क्रिकेट 2018 कहां पर आयोजित हुआ था? तो एशिया कप क्रिकेट 2018 ये दुबई में आयोजित किया गया था। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि एशिया कप क्रिकेट 2018 की विजेता टीम कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि फुटबॉल विश्व कप 2022 कहां होगा? तो फुटबॉल विश्व कप 2022 ये कतर में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि जल, गिलास, कॉफी, चाय में से विषम कौन सा है? तो जल, गिलास, कॉफी और चाय में गिलास आपका ये विषम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो आपको ध्यान में रखना है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया महाद्वीप। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन था, तीर्थकर संबंध किस धर्म से संबंधित है? तो तीर्थकर ये जैन धर्म से संबंधित है। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि गदर पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो देखिए गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल और सोहन सिंह भकना के द्वारा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि वार एंड पीस बुक किसकी है? देखिए वार एंड पीस ये बुक लियो टॉलस्टॉय की बुक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि जंतुओं के खुर किसके बने होते हैं? तो जंतुओं के खुर ये कैरोटीन के बने होते हैं। अगला क्वेश्चन था कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस ये सात अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि भारत में संसदीय प्रणाली कहां से ली गई है? तो देखिए भारत में संसदीय प्रणाली ये ब्रिटिश संविधान से ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन था मांसपेशियों में किसके कारण थकावट लगती है? तो देखिए मांसपेशियों में लैक्टिक एसिड के कारण थकावट लगती है। अगला क्वेश्चन था विद्युत मोटर का कार्य। तो देखिए विद्युत मोटर का कार्य विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन था, हुक सिद्धांत किससे संबंधित है? तो देखिए हुक सिद्धांत ये प्रत्यास्था से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा गया कि अकबर का संरक्षक कौन था? तो अकबर का संरक्षक ये बैरम खान था। अगला क्वेश्चन था, फर्स्ट फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन कौन है? तो फर्स्ट फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन है एन के सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन था, औरंगजेब के उत्तराधिकारी का नाम क्या था? तो दोस्तों औरंगजेब के उत्तराधिकारी का नाम था बहादुर शाह प्रथम। अगला क्वेश्चन ये पूछा गया, वर्ल्ड टीबी डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड टीबी डे ये 24 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि इंडोनेशिया के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो इंडोनेशिया के वर्तमान राष्ट्रपति हैं जीको विडोडो। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इंडोनेशिया की राजधानी क्या है और इंडोनेशिया की मुद्रा क्या है। एक क्वेश्चन लॉ से रिलेटेड एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, देख सकते हैं आप लोग। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन था कि द गोल्डन हाउस पुस्तक किसकी है? द गोल्डन हाउस ये सलमान रुश्दी की पुस्तक का नाम है। अगला क्वेश्चन, सांची के स्तूप का निर्माण किसने कराया था? तो सांची के स्तूप का निर्माण ये अशोक ने कराया था। अब आपको कमेंट बॉक्स में दो क्वेश्चन का आंसर बताना है कि अशोक ने कौन से धर्म को स्वीकार किया था, और एक क्वेश्चन ये बताना है कि अशोक ने कलिंग पर आक्रमण कौन से सन में किया था। तो इन दो क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, एफएसडीसी की 19वीं बैठक कहां पर आयोजित हुई? तो एफएसडीसी की 19वीं बैठक ये नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेल बजट को सामान्य बजट से किस वर्ष अलग किया गया? तो रेल बजट को सामान्य बजट से ये 1924 में अलग किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन था, दिल्ली का जामा मस्जिद किसने बनवाया? तो देखिए दिल्ली का जामा मस्जिद मुगल सम्राट शाहजहां ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो देखिए भारत का अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि डेल के सीईओ कौन है? तो देखिए डेल को, डेल के जो सीईओ हैं वो हैं Michael S Dell. Next question था कि जी सात देशों का चौवालीसवां शिखर सम्मेलन कहां आयोजित हुआ? तो जी सात देशों का चौवालीसवां शिखर सम्मेलन ये कनाडा में आयोजित किया गया।
Next question, Mumbai Indians Mumbai Indians की मालकिन कौन है? तो मुंबई इंडियंस की मालकिन है रिलायंस इंडस्ट्रीज। अब आपको कमेंट बॉक्स में यह बताना है कि मुंबई इंडियंस के वर्तमान कैप्टन कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधों में प्रोटीन निर्माण के लिए आवश्यक तत्व हैं। तो पौधों में प्रोटीन निर्माण के लिए आवश्यक तत्व हैं एन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन था, बिहार के गवर्नर कौन है? तो आपको ध्यान में रखना है, बिहार के गवर्नर है लालजी टंडन। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है और बिहार के राज्यपाल कौन है। राज्यपाल तो हो गया आपके लालजी टंडन, आपको मुख्यमंत्री बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, एल्यूमिनियम किसका अयस्क है? तो एल्यूमिनियम ये बॉक्साइट का अयस्क है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन था कि प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा कैसे तत्व हैं? तो ये कैसे तत्व हैं आपको पता ही होगा, स्मॉल इंडस्ट्री तत्व हैं प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि बाईसवां राष्ट्रीय महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया था? तो बाईसवां राष्ट्रीय महोत्सव ये नोएडा में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि डेनमार्क की मुद्रा क्या है? काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो डेनमार्क की मुद्रा है क्रोन। डेनमार्क के प्रधानमंत्री कौन है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, और डेनमार्क की राजधानी क्या है, इन दो क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना, कितने समय के लिए होता है? तो देखिए राष्ट्रपति का कार्यकाल ये पांच साल के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि मेजर ध्यानचंद को किस नाम से जाना जाता है? तो मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि एशिया कप किस खेल से संबंधित है? तो देखिए एशिया कप ये क्रिकेट और हॉकी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि सहारा रेगिस्तान कहां पर है? तो सहारा रेगिस्तान ये अफ्रीका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो राष्ट्रपति लोकसभा में कुल दो सदस्य मनोनीत कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, यह किसने कहा था? तो यह नारा दिया था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस ने। वित्तीय आपातकाल कितनी बार लग चुका है? तो वित्तीय आपातकाल एक बार भी, भी नहीं लगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? तो राज्यसभा के प्रथम सभापति थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कनाडा की राजधानी क्या है? तो कनाडा की राजधानी है ओटावा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मलेशिया की मुद्रा क्या है? तो देखिए मलेशिया की जो मुद्रा है वो है मलेशियाई रिंगिट। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है मलेशिया के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है और मलेशिया की राजधानी क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा गया सेंट जॉर्ज स्टेडियम कहां पर है? तो सेंट जॉर्ज स्टेडियम ये चेन्नई में है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सुनील छेत्री किस खेल से संबंधित हैं? तो सुनील छेत्री ये फुटबॉल खेल से संबंधित हैं। पंजाब की राजधानी क्या है? तो पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है पंजाब के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है और पंजाब में जो राज्यपाल हैं पंजाब के वो कौन है। ये दोनों क्वेश्चन के आंसर, दो क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। अगला क्वेश्चन, भारत का उनतीसवां राज्य कौन सा है? तो भारत का उनतीसवां राज्य है तेलंगाना। अभी जो हाल ही में चुनाव संपन्न हुए हैं जिसमें तेलंगाना में कांग्रेस विजयी हुई है, तो तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे कम लिंगानुपात किस राज्य का है? तो सबसे कम लिंगानुपात हरियाणा राज्य का है। हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। राज्यपाल कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ये तो मैं बता चुका हूं कि दिल्ली का जामा मस्जिद सम्राट मुगल सम्राट शाहजहां ने बनवाया था।